Bhumika ji नमस्कार।
जी। जी सर नमस्कार। मेरी तरफ से और Chhattisgarh के निवा निवासियों की तरफ से जय जोहार और आपको प्रणाम।
Bhumika जी, आपको और सभी दीदियों को भी मेरा नमस्कार। और 2024 का साल शुरू हो चुका है, आप सबको मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं।
जी।
जरा Bhumika जी, मैं आपके बारे में जानना चाहूँगा, आपके बारे में बताइए।
जी सर। मेरा नाम Bhumika भुआर्य है। मैं ग्राम भानबेड़ा, तहसील भानुप्रतापपुर, जिला कांकेर, Chhattisgarh के रहने वाली हूँ। और मेरे घर में मेरे अल-
आप करती क्या हैं, परिवार में कौन है, आपका काम क्या है, बताइए ना।
और मेरे अलावा मेरे परिवार में मेरे अलावा मेरे परिवार में मेरे माँ पापा और मेरा एक भाई है जो कृषि मजदूरी और पढ़ाई करते हैं।
आपकी पढ़ाई क्या हुई?
BSc private.
अच्छा, और अभी गांव में रहती हो माँ के पास?
जी।
अच्छा, Bhumika जी बताइए कि आपको इस कार्यक्रम में ये मौका बोलने के लिए क्यों मिला है? कुछ आपने बहुत काम किया होगा बड़ा, इसलिए तो मेरे साथ, मुझे आपके साथ कुछ समय बिताने का अवसर मिल रहा है।
क्योंकि मैं
जरूर आपने कुछ पराक्रम किया होगा, जरूर कुछ सिद्धि की होगी,
जी, मैं समूह में जुड़ी हुई सर, वन धन समूह में।
बताइए। हाँ,
जी, मैं वन धन समूह में काम करती हूँ, जिसमें हमारा समूह प्रभारी समूह है, जिसमें मैं सचिव के रूप में काम करती हूँ। और हमारे समूह में
कितने कितने समूह में बहनें हैं, क्या काम करते हैं, क्या क्या योजनाओं का लाभ मिला है आपको?
जी, हमारे गांव में कुल उनतीस समूह है और हमारे घर में हमको वन धन का लाभ मिला है, उज्ज्वला गैस का लाभ मिला है, नल जल जीवन का लाभ मिला है, शौचालय का लाभ मिला है, मनरेगा कार्ड का लाभ मिला है, राशन कार्ड का लाभ मिला है, ए, किसान सम्मान निधि का भी लाभ मिला है, बोनस का भी लाभ मिला है। जी।
आपको तो सब योजनाएं याद है Bhumika जी।
जी सर, आपसे जो मिला है कैसे भूल सकते हैं सर।
नहीं, आप याद रखते हैं, यही इससे तो हमें काम करने का और हिम्मत आ जाती है। अच्छा, रा, राशन नियमित रूप से मिलता है और जितना तय किया उतना मिलता है?
जी। जी सर, राशन बराबर मिलता है।
अच्छा, आपको इतनी सारी योजनाओं का पता है, नाम बोल रही हो आप और बहुत अच्छे ढंग से बता रही हो, तो इन सारी चीज़ों का पता कैसे चला आपको?
जी। जी। जी सर।
और ये सब चीज़ें प्राप्त करने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई?
क्योंकि घर नहीं सर, तकलीफ नहीं हुई सर।
सब चीज़ घर में है तो सबका पता रहता है।
इसका पता कैसे चला? इन सारी योजनाओं का पता कैसे चला आपको?
हाँ, घर में मम्मी पापा बताते हैं सर।
हम्म। आप, आपका भैया क्या करता है, छोटा भाई?
जी। मेरा छोटा भाई भी कॉलेज करता है सर।
अच्छा, तो पहले तो मैं आपके माता पिता को प्रणाम करता हूँ कि उन्होंने आप दोनों बच्चों को पढ़ाया, क्योंकि मैं जानता हूँ बस्तर की ज़िंदगी कैसी है, लेकिन आपके माँ बाप प्रणाम करने योग्य हैं कि उन्होंने और बेटी को पढ़ने के लिए बाहर भेजा, बेटे को पढ़ाया, और इतनी माताएँ बहनें सुन रही हैं।
जी। जी। जी सर। जी।
मैं देख रहा हूँ आपके पीछे लोग ही लोग हैं और बड़े उत्साह और उमंग से भरे हुए हैं।
जी सर। जी सर।
तो मैं उनको भी कहूँगा बच्चों को जरूर पढ़ाइए।
जी।
अच्छा, आपके समूह जो हैं वो कोई विशेष काम करते हैं तो मुझे बता सकती हो कौन सा बड़ा काम किया है?
जी। जी। जी सर। जी, हम वन धन में जुड़ के हम महुआ लड्डू और आंवला अचार का निर्माण करते हैं सर।
फिर उसका क्या करते हैं, जरा विस्तार से बताइए ना।
महुआ लड्डू का निर्माण करते हैं सर, जो फूड ग्रेड महुआ से बनता है। फॉरेस्ट विभाग से हम लोग खरीदते हैं, किसान से भी खरीदते हैं और उसका उसको हम साफ सफाई करके लड्डू बनाते हैं और मार्ट में भेजते हैं, जो मार्ट बाकी समूह में मतलब संजीवनी में भेजते हैं सर बिक्री करने के लिए।
क्या कीमत होती है ये लड्डू की, किस हिसाब से बेचते हैं?
सात सौ रुपये के जी में सर।
अच्छा, लेकिन जो कुछ कुछ लोग तो महुआ का दूसरा उपयोग करते हैं, तो उनका क्या होगा अभी?
जी। <laughs> सर इसीलिए तो लड्डू बना रहे हैं सर, उसको वो यूज मत करे करके हम लोग इसीलिए लड्डू बना रहे हैं।
वो क्या, वो दूसरा उपयोग क्या करते हैं?
नहीं पता सर।
हैं, नशा करते हैं।
जी सर।
अच्छा, इसलिए आपने हंस कर के बताया।
जी।
अच्छा Bhumika जी, आपसे बात करने का मौका मिला और इतने सारी माताओं बहनों को दर्शन का भी सौभाग्य मिला।
जी।
मुझे इस बात का बहुत संतोष है कि बिना किसी तकलीफ के आपको अनेक योजनाओं का लाभ मिला है।
जी सर। जी। जी।
मुझे विशेष रूप से ये भी अच्छा लगा कि आपने वन धन केंद्र का लाभ लिया है और आपने लोगों के स्वास्थ्य के लिए इसका बहुत बढ़िया तरीके से उपयोग किया है।
जी सर। जी सर, वन धन से भी मिला है। जी।
हमारी सरकार आदिवासी क्षेत्रों में रहने वाले हमारे भाई बहनों के विकास के लिए कटिबद्ध है।
जी सर। जी।
आप जैसे जागरूक नागरिकों की वजह से वन धन केंद्र अच्छे परिणाम दे रहे हैं।
जी। जी।
और आपको तो पता होगा कि हमारे यहाँ आदिवासी समाज में भी जो बहुत बहुत पीछे रहे हुए लोग हैं और उनको एक विशिष्ट रूप से गिना गया है।
जी सर।
अभी मैंने भगवान बिरसा मुंडा के जन्म स्थान से उनके लिए एक बहुत बड़ी योजना घोषित की है।
जी।
ये संख्या में बहुत कम है, लेकिन बहुत हालत खराब है।
जी।
उनके लिए मैंने ये योजना बनाई है, पीएम जनमन योजना, और उनको बहुत बड़ी मदद करने वाले हैं।
जी।
और शायद 15 जनवरी को ऐसे समूहों के साथ मैं मिलने वाला भी हूँ। शायद आदिवासी समाज में भी इतने नीचे जाकर के काम करने का सौभाग्य पहले किसी को नहीं मिला होगा।
जी सर।
भगवान बिरसा मुंडा के आशीर्वाद से मुझे हमारे आदिवासी भाई बहनों की सेवा करने का मौका मिल रहा है।
जी।